Mainpuri upchunav में वोटिंग की तारीख जैसे जैसे करीब आ रही है, मुकाबला और भी दिलचस्प होता जा रहा है। अब Social Media पर एक लिस्ट तैर रही है जिसमें चुनाव सेंटर्स पर जिन कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई गई है उनके नाम के आगे बाकायदा उनकी जाति लिखी गई है। ये जो लिस्ट आप देख रहे हैं इसने हंगामा खड़ा कर दिया है। कहा जा रहा है कि BJP मैनपुरी upchunav में कास्ट कार्ड खेल रही है क्योंकि यही कार्ड उसे जीत दिला सकता है। उत्तर प्रदेश में वैसे तो तीन सीटों पर upchunav हो रहे हैं, लेकिन samajwadi party और BJP ने अपनी पूरी ताकत मैनपुरी लोकसभा सीट पर हो रहे upchunav में लगा दी है। इस लिस्ट की भूमिका और इसमें लिखी जातियों की भूमिका क्यों अहम है, इसे समझने के लिए आपको मैनपुरी लोकसभा सीट का पूरा गणित समझना होगा, क्योंकि इस सीट पर दलित वोट भी गेम चेंजर माना जा रहा है। मैनपुरी में अगर वोटों के गणित को समझा जाए तो यहां तकरीबन सत्रह लाख के आसपास लोकसभा के वोटर हैं। इनमें से सबसे ज्यादा ओबीसी वोट बैंक है, करीब पैंतालीस फीसदी। इसमें सबसे ज्यादा यादव वोट है मैनपुरी में, जो लगभग चार लाख तीस हजार के आसपास है। मुस्लिम वोट बैंक की बात करें तो वो भी लगभग सत्तर हजार के आसपास है। इस तरह samajwadi party इन वोट बैंक के आधार पर अपने पक्ष में पांच लाख वोट मान रही है। लेकिन BJP ने जो प्लानिंग की है, जो रणनीति बनाई है, वो samajwadi party से ये सीट छीनने में मदद कर सकती है। BJP का दावा है कि इस सीट पर यादव के बाद सबसे ज्यादा शाक्य बिरादरी के वोट हैं और इसी रणनीति के तहत BJP ने रघुराज सिंह शाक्य को अपना उम्मीदवार बनाया है। शाक्य वोट लगभग दो लाख नब्बे हजार से ज्यादा हैं। क्षत्रिय वोट भी लगभग दो लाख के आसपास हैं। एक लाख ब्राह्मण वोटर है। ऐसे में यह संख्या लगभग छह लाख हो जाती है। BJP का कोर वोट बैंक माना जाने वाला लोधी और वैश्य वोटर भी इस सीट पर लगभग एक लाख सत्तर हजार है। यही वजह है कि BJP इस बार मैनपुरी में कमल खिलाने का दावा कर रही है, लेकिन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका इस सीट पर दलित वोट बैंक की है, जो लगभग एक लाख अस्सी हजार के आसपास है। माना जा रहा है कि ये वोट बैंक जिधर जाएगा वो इस बार चुनाव में बाजी मारेगा। यही वजह है कि चाहे samajwadi party हो या BJP, इस बार इस वोट बैंक को अपने पाले में लाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर इस लिस्ट को आप गौर से देखें तो इसमें उन जातियों के गणित का भी ख्याल रखा गया है। शाक्य और दलित कर्मचारियों को विशेष तौर पर ड्यूटी पर लगाया गया है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ news nasha।